इक लेडी थी, जिसके पास कोई जादा पैसे नहीं थे, हस्बंड की देथ हो गई थी, पेंशन के पैसों से जीवन बिता रही थी, तब एक घटना घटी, उसके घर के बाहर एक लड़का आया, दर्वाजा के खटखट आया, वो देखती है, वो 14-15 साल का एक लड़का, जो स एल्समें था, और अपनी प्रोड़क्ट्स बेचने के लिए आया था, ये लेडी के पास उतने पैसे नहीं थे, तो उसने कह दिया, के देख बिटा, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, मैं तुझे गलत उमीद नहीं दूँगी, मैं तेरी चीजवस्ट वें खरीद नहीं पी, बट एक ये दूद का ग्लास तुझे दे सकती हो, जिसे तेरी भूख और प्यास दोनों में जाएगी, बच्चा दूद का ग्लास पीता है, थैंक्यू कहके चला जाता है, इस घटना को और पंदरा साल बीते हैं, अब तो ये लेडी बहुत बुजर्ग हो चुकी है, औ और एक दिन उनको हाट अटेक आता है, आसपरोस वाले उनको हॉस्पिलो में भरती करते हैं, और जब उनके उपर सरजरी होती है, बात में वो ठीक होके अपनी आँखे खोलती है, तब उनको पता चलता है, कि उनके उपर तो ऑलरी एक बहुत बड़ी सरजरी हो चुकी है, और जिसका लाखों का बिल बन चुका है, इस लेडी के पैरो तले से जमीन निकल जाती है, वो रोने लगती है कि हे भगवान मुझे क्यों बचाया, अब मैं ये बिल कहां से पे करूँगी, मैं ये पैसा कैसे दूँगी, और दो तीन दिन वहाँ पे वो इतनी उदासी के साथ बिताती है, वो सोचती है मैं किसकी मदद मांगो, आखिर मैं उसका डिस्चार्ज कड़े आता है, अभी भी उसको कुछ नहीं सूझ रहा, बिकास उसके कुछ ज़्यादा रिलेटिव नहीं थे, ऐसे कोई लोग नहीं थे, जो उसकी मदद कर पाए, वो भारी-भारी कदमों से चलते हुए, रिसेप्शन की काउंटर पर पहुंचती है, सोचती है मैं उसके क्या बात करूँगी, वो कहती है मेरा बिल दिखाए, वो बिल देते हैं, एड अप्रोक्सिमेटली पाँच लाक रुपे का उसका बिल आया है, वो बिल देखती है, पर उनको ताज्यूब हो होता है, प्योंकि उस बिल के नीचे लिखा था, अल्रेडी पेड, और उसके नीचे लिखा था, थैंक यू फॉर दे ग्लास ऑफ मिल्क, यानि वो लड़का जिसको उन्होंने एक दूद का ग्लास दिया, दोस्तों आज वो बड़ा होके एक डॉक्टर बन चुका है, और उ अनोंने मुझे दूद का ग्लास दिया था, आज ये रिंठ चुकानी का मौका मिला है, क्यूना ग्यूना अपना रिंठ चुकाउं, मैं और इनका बिल मैं ही भरण, हम हमेशा पूरी जिन्दीगी लगे रहते हैं दुनिया को इंप्रेस करने में अगर सही में इंप्रेस करना है न तो उस उपर वाले को कीजिए आपका इंटेंशन कितना भी सही क्यों न हो ये दुनिया सिर्फ आपका प्रेजेंटेशन देखती है और आपका ये प्रेजेंट कितना भी अच्छा क्यों न हो ये उपर वाला तो सिर्फ आपका इंटेंशन ही देखता है तो ये